इस बुक में टोटल 25 सेट है विशे सुची देखेंगे तो 23 ही लिठा हुआ है लेकिन टोटल आपको 25 सेट है जिसमें 10 जीयस है कर दोट जीयस सेट औरव इसमें आपको जीयस के सेट का भी डिसकसन है फिर हधी के सेट का भी डिसकसन है और फिर तरेलियस एयर का भी डिसकसन पिशली बार भी जब प्रिलेंग्स का परिच्छा होना था, इस अमस्थान के गवारा लगभग में एक मा पहले एक प्रैक्टिस सेट लॉंच किया गया था, और जब लॉंच किया जागा राथा, तो आपको बताया गया था, इस प्रैक्टिस सेट से कोष्चन आयेगा, और क परिच्छा हो गया, परिच्छा के बार बेलिग्राम पे हम डाल दिये थे, कि इस सेट के इस नंबर कोष्चन से, इस डिसकसन से ये कोष्चन आया था, तो इस बार भी जो ये बुम लॉंच किया जा रहा है, लॉंच करने के दौरानी हम आपको ये बात बताने हैं, इस इस बुम के बच्चे थोड़ा एस्टेंडर लेवल का होता है, इस बार भी जाएक का सिर्फ कर दिये थे, जिस बज़ए जो आपको पर्ने वाले लोग थे, वे लोग उस बुम को पसंद नहीं किये, लेकिन इस बार फुर्म का सिलेवस बेस्ट मोडरेक कोष्चन रखने का इस बूम में पर्यास किया गिया है और इस बूम के question और discussion के मात्यम से लगभग पूरे syllabus को cover करने का पर्यास किया गिया है मेंस पर इच्छा में दो पेपर होता पहला पेपर हिंदी दूजरा पेपर जीएस पहला पेपर हिंदी हिंदी में दस सेट है दस सेट भी discussion के साथ अगर आप कर लेते हैं तो आप वो बहुत ज़्यादा हिंदी पढ़ने की जौरत नहीं होगी इस दस सेट को भी complete करके आप हि जीएस का दस सेट है उसमें में दो लिजनिंग का भी वेटे जहां 25 रखे हैं और जीएस का वेटे जहां आपको 75 रखे हैं 75 जीएस में हिस्टी, पोलिटी, जोगरफी, विजिक्स, पेमें हिस्टी, बैलोजी, एकोनोमिक्स, विबील हर चीद का हर अखेल पूद, हर चीद के प्रस्टी को हिने इसमें सामिल करने का प्रियास किया है ये बुक आपको अंतित घरी में कापी सहायक होगा, इस बुक का खैदा आपको तब होगा जब आप इस बुक के सेट को बनाते हैं और बनाने के साथ जो है, आप इस बुक के डिसकसन को पढ़ते हैं, ब्रिलिम्स के दौरान जो है, लोग डिसकसन को नहीं पढ़ेते हैं, जिस मझा से बहुत ज्यादा पैदा नहीं हुआ लेकिन मेंज के दोरान हम आपको ये बात पता रहे हैं आपको अज्वूप के डिसकसल को परिएगा तब ही आपको ज्यादा से ज्यादा पएदा होता hell और दूसरी बात यह नगा है कि गुफ गंचम पाए है और वूर्ण चापमानी का कारण ये है कि मेंस में छात्र गम है और संस्थान से जितने बच्चे जुहे हुए हैं उन्हीं सब को ध्यान में रखते हुए भूख छपाया गिया है दो से तिन दिन में मार्केट सौटेज कर जाएगा या अभी भी बहुत साड़ा दुपन में नहीं मिल लहा है जो भी 24 अप्रेल को मेंस देने जारे हैं जितना जल्दी हो सकता है आप अपने नजली की बूख एस्टॉल से प्राक्त कर सकते हैं पटना में या बूख आपको 135 रुपया में मिल जाएगा पटना से बाहर जाएगा तो फिर इसका रेट जो है थोड़ा थोड़ा बढ़ता जाएगा समझे गए तो जो भी मेंस लोग देने जारे हैं सबी लोग इस बूख को खरीब लेंगे और करेंगे इसके डिसकासन को भी करेंगे